यह देखे फ्रेंड्स यह यहां से यहां तक पचास फंदों का डिजाइन है यह टोटल पचास फंदे हैं हम अपने स्वेटर में फंदेश हिसाब से रखेंगे कि जितने फंदे इधर हो इतने ही हमारे इधर बचे और बीच में यह डिजाइन आई इस तरीके से अपने हम डिजाइन डालेंगे और यह टोटल पचास फंदों का डिजाइन है तो चलिए फ्रेंड्स डिजाइन मनाएं इसके लिए हमने यह चोटा सा एक पीस बनाया है इसमें हम डिजाइन डालेंगे यह देखे फ्रेंड्स यह हमारी फंदे डाले यह हमारी 66 फंदे है 66 और आठ फंदे हमने इधर रखे 16 हमारे एक्स्त인지 डिजाइन से 8 हमें इधर रखे, 8 हम इधर बचाएंगे और बीच में हम ये दूसरे कलर से जे ग्रे कलर से हम इसको बुनेंगे ये हमारी फर्स ट्रो है और राइट साइड है पचास फंदें हम ये ग्रे कलर से बुनेंगे यह देखिए यह हमने अपनी फ्रेस्ट रो कम्प्लेट कर ली है और यह हमने पचास फंदे ग्रे कलर से बना लिये है अब हम सेकंड रो बुनेंगे यह हमारी सेकंड रो है सेकंड रो हम सेम ऐसी बुनेंगे जैसी हमने फ्रस्ट रो बुनी है ग्रे के उपर ग्रे और रेड के उपर हम रेड बुन कर यह पूरी रो अपनी कम्प्लेट कर लेंगे यह देखें फ्रेंज अब हम यहां से स्टार्ट करेंगे यह हमारी थर्ड रो है और हम यह वाला कलर लगाएंगे इसमें ब्लू कलर यह हमारी थर्ड रो है फर्स्ट फंदा हम ग्रे कलर से बुनेंगे यह देखें अब हम यह कलर इसमें लगाएंगे दो त्सक्राइब तेन चार पास छे देखें अब हम यह पंद्रेफंदे ग्लू कलर से बनाएंगे नो, दस, ग्यारे, बारे, तीरे, चोदे, और ये पंद्रे, पंद्रे हमने ब्लू कलर से बनाए, एक फंद्रे हम ग्रे कलर से बनाएंगे, एक फंद्रे ग्रे कलर से फिरम हम वाइट कलर लगाएंगे, पांच फंद्रे हम वाइट से बनाएंगे, दू, तीन, चार, 5 एक फंद्रे हम ग्रे कलर से बनाएंगे फिर हम वाइट का लगाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारें बारे, तीरे, चोदे, पंद्रे, सूले, सत्रे, और ये अठारा फंदे हमने वाइट कलर से बुने, अब हम एक फंदा ग्रे कलर से बुनेंगे, एक फंदा हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आठ फंदे हमने वाइट से बुने, और ये लाश्ट वाला फंदा हम ग्रे कलर से बुनेंगे, देखिए, बाकि हम रैड से अपनी पूरी रो कम्प्लेट कर लेंगे, ये देखें फ्रेंट्स, ये हमारी थर्ड रो है, जो हमने बुन ली है, अब हम सेम इसी तरीके से फिप्त रो और बुनेंगे, टोटल हम छे सलाईया बिल्कुल एक जैसे ही बुनेंगे, ये देखिए, यहाँ पर देखिए, ये छे सलाईया, इस तरीके से हम यहाँ तक, ये छे सलाईया हमारी हो जाएंगे, ये हमें एक जैसी ही अब बुन ली है, ये देखिए, ये छे सलाईया हमने, यहाँ से, यहाँ तक, छे सलाईया अपनी कम्प्लिट बुन ली है, इनको हमने एक जैसा ही बुना है, अब ही हमारी टोटल आठ सलाईया पूरी हो गई, ये अब 9 रो बुनेंगे हम, ये देखिए, इसके लिए ये जो रैड फंदा है, इसको हम रैड ही बुनेंगे, ये ग्रे कलर का फंदा है, इसको हम ग्रे कलर से ही बुनेंगे, ब्लू लगाएंगे हम, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, इसको हम ग्रे से बुनेंगे, ग्रे वाले को ग्रे से बुनेंगे, हम वाइट, एक, दो, तीन, चार, चार पंदे हमने वाइट से बुनें, और ये वाइट बजा जो लास्ट का, इसको हम ग्रे से बुनेंगे, ये जो ग्रे है, इसको हम वाइट से बुनेंगे, ये देखिए, फिर हम बुनेंगे वाइट से, दो, तीन, चार, पंच, छे, साथ, आठ, नो, दस, जारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदेरे, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ये वाला पंदा भी हम वाइट ही बुनेंगे, ये हमारे 22 फंदे वाइट हो गए, और ये देखिए, जो फेस्ट फंदा वाइट है, यहां से, इस बॉक्स का, इसको हम ग्रे से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, और ये वाला ग्रे जो है, इसको हम वाइट मनाएट, साथ फंदे हमारे वाइट हो गए, और ये देखिए, रेड फंदा है, इसको हम ग्रे से बुनेंगे, ये देखिए, बाके पूरी सलाई अपनी, रेड से बुनकर कम्प्लेट करेंगे, ये देखिए, ये नाइंत रो है, ये हमने कम्प्लेट कर ली, हम टैंत रो गुनेंगे, ये देखिए, ये अब हम टैंत रो पर आ गए, और हम इसको सेम ऐसा बुनेंगे, जैसे हमने नाइंत रो गुनी थी, टैंत को हम ऐसा ही बुनेंगे, बलू के ओपर बलू और वाइट के ओपर वाइट कलर से हम बुनेंगे, और इस तरीके से अपनी ये टैंत सलाई पूरी करेंगे, देखिए फ्रेंट्स, अब हम 11 तरो बुनेंगे, इसके लिए ये जो रेड फंदा है, ये देखिए, इसको हम बलू से बुनेंगे, ये दिखिए, इसको हम बलू से बुनेंगे, ये जो वाइट है, इसको हम ग्रे से बुनेंगे, ये दो फंदे हम वाइट से बनाएंगे, और यहाँ पर पांच फंदे हम ग्रे से बनाएंगे, यह वाला वाइट जो है इसको हम ग्रे से बनाएंगे एक इसको भी दो तीन चार पांच इन पांच वंदें हमने ग्रे से बनाएं हम वाइट लगाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नू, दस, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, यह 19 वंदे हमने वाइट बने और यह लास्ट वाला भी हम वाइट बनेंगे देखे इसको भी हम वाइट ही बनेंगे और यह वाइट जो फैस्ट वाइट है इसको हम ग्रे से बनाएंगे देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे, फंदे हमने सफेद बने अब हम यह लास्ट वाला ग्रे से बनेंगे और यह बाकी हम देखे रैड से कंप्लीट कर लेंगे और इस तरीके से हमारी यह 11 त्रो कंप्लीट हो जाएगे यह देखे यह 11 त्रो हमने पूरी कर लिया है यह देखे यह 12 त्रो है यह फर्स्ट फंदा हमने ग्रे से बना था अब कि बार भी ग्रे से बनेंगे वाइट को वाइट से इसको हम ग्रे को ग्रे से बनेंगे देखे अभी लास्ट वाला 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 था पंदा बचा इसको हम ग्रे से बनाएंगे यह देखे झायाओ कि आप यहां पर दूसरा कलर लगाएंगे जो कलर हम फेस में लगा यह आप यह देखे और इब Kitchenлав-a bleproduct इस कलर से बनाएंगे इसकी कलर से बाच फंदे हो गए इसके पास वाला जो वाइट है इसको हमने इंगरे से बनाया एक वाइट है इसको हम वाइट से बनाएंगे और ग्रे को हम ग्रे से बनाएंगे यह देखिए ब्लू कलर को ब्लू से बनाएंगे इसमें हम कोई चेंज नहीं करेंगे कुभ ब zawsze रगे blessing शेखिए झनाएंगेज अचे मुड़ कि बनाएंगे शेखिए को अजवड़ारे से बनाएंगे बनाएंगे चाफिए बहु़ारे मैंन हुड़ारे है कुग झाल दो टो त, बनाएंग है। ग्रे को ग्रे से और ये रेड है इनको हम बाकी जो बचे रेड से कंप्लीट करेंगे और इस तरीके से ये ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो जाएगे ये देखिए ट्वेल्थ रो के बाद ये डिजाइन कुछ ऐसा दिखता है अब हम तर देखे फ्रेंड्स ये थर्टीन रो है ये जो फर्स्ट रेड फंदा इसको ग्रे से बुनेंगे ये जो ग्रे फंदा है इसको ब्लू से बुनेंगे यहां तक हम इसको ब्लू से बुनेंगे यह देखे अब हम इसको जो ग्रे फंदा है इसको हम ब्लू से बनाएंगे और जो यह वाइट है इसको हम ग्रे से बनाएंगे देखे यह वाइट है इसको हमने ग्रे से बना यह ग्रे है इसको भी हम ग्रे से बनेंगे यह दो फंदे हमारे ग्रे हो गए यह फाच फंदे हम इसी कलर से मुनेंगे एक दो तीन चार और यह पांच यह एक फंदा ग्रेश से मुनेंगे यह देखिए और यह यहां तक पूरे हम वाइट ही बुनेंगे यह देखिए यह जो ग्रेश फंदा है इसको भी हम वाइट बनाएंगे और यह वाइट है इसको हम ग्रेश से बनाएंगे यह ग्रेश से बनाया बाकी हम यह दो तीन चार पांच फंदे वाइट से एक फंदा ग्रेश से बाकी यह जो बची हुए फंदे है इनको हम रेट से बनाएंगे देखिए इसी तरीके से पुरी रों हमारी कम्प्रेट हो गई यह देखिए फ्रेंड्स अब हम फोर्टिन रों पर आवे हैं यह जो फर्स्ट फंदा है ग्रेश इसको हम रेड बनाएंगे और यह जो फर्स्ट फंदा वाइट है इसको हम ग्रेश बनाएंगे यह देखिए हम तीन फंदे वाइट से बुनेंगे एक फंदा ग्रेश बनाएंगे जो वाइट है जो ग्रेश है इसको हम वाइट बनाएंगे और यह तक अब हम वाइट ही मुनेंगे यह देखिए हमने यहां तक बुन लिए अब जो एक ग्रेश फंदा है इसको हम वाइट बनेंगे और जो यह है इसकी इसको हम ग्रेश बनेंगे देखिए तीन फंदे हम इस कलर से बनेंगे एक दो तीन और यह जो चोथा फंदा है इसको हम ग्रेश से बनेंगे और यह दो फंदे हम जो ग्रेश से बनेंगे इसको हम ग्रेश से ही बनेंगे देखिए यहां पर दो फंदे हमने ग्रेश से बना लिए जो एक ग्रेश फंदा है इसको हम ब्लू से बनाएंगे झालिख से बनाएंगे कि यह देखिए अब जए ग्रेफ ने फंदा है इसको भी हम बुलू से बुनेंगे और यहां पर हम पांच फंदे ग्रे से बुनेंगे एक दो तीन चार और यह पांच लास्ट वाला फंदा हम रेड से बुनेंगे यह देखिए यह हमारी फोर्टीन रों कम्प्लीट हो गई यह देखिए यह फिफ्टीन रों है ने फ़र्ष्ट फंदा रेड बुन लिया और जो एक ग्रे से फ़र्ष्ट फंदा था इसको ग्रे से बनाएंगे यह तीन फंदे हम इसकी इन कलर से बुनेंगे यह देखिए एक दो तीन यह ग्रे फंदा जो है इसको हम ब्लू से बनेंगे और बाकी जो ब्लू फंदे हैं यह को हम ब्लू से ही बनेंगे यहां तक हमें ब्लू से बुनना है यह देखिए यह जो ग्रे है इसको हम वाइट से बनाएंगे दो फंदे हमने वाइट से बनाएं यह जो तीन इसकीन है फंदे इसकीन कलर से इनको ग्रे से बनाएंगे एक दो तीन इसको हम वाइट से बनाएंगे यह देखिए और यहां तक हमें वाइट से ही बुनना है यह देखिए अब जो यह तीन फंदे हमने वाइट बनाएं थे इनको हम ग्रे से बनाएंगे और जो फेस्ट बनदा ग्रे है इसको हम वाइट से बनाएंगे देखिए तीन फंदे ग्रे से और यह वाला जो फंदा है लास्ट वाला इसको हम रैड से बनाएंगे और इसी तरीके से ही रैड बंते हुए पूरी रो अपनी कम्प्लीट करेंगे यह देखिए 15 रो हमारी कम्प्लीट हो गई देखिए यह 16 रो है जो रैड फंदे बुरने थे हमने उनको हम रैड ही बुनेंगे देखिए एक फंदा हम ग्रे बुनेंगे यह दो फंदे जो ग्रे हैं इनको हम वाइट बुनेंगे और यहां तक हमें वाइट बुनना है यह देखिए यह सारे फंदे हमने वाइट बुन लिए अब हमें यह ब्लू छोड़कर फंदे भी वाइट बनाने हैं यह देखिए यह सारे फंदे हमने वाइट बना लिए जो फर्स्ट फंदा ब्लू है इसको हम ग्रे से बनाएंगे और बाकी सारे फंदे हम ब्लू से बनाएंगे यह देखिए यहां तक हमें ब्लू से बनाने हैं यह देखिए यह लास्ट वाला ब्लू फंदा है इसको हम ब्लू से बनेंगे यह देखिए फंदे स्कीन कलर से इसको हम ऐसे ही बनेंगे और यह लास्ट वाला हम ग्रे से बनेंगे और एक फंदा रेड से देखिए फ्रेंड्स अब हम 17 रोपर हैं फंदा हम रेड से बनेंगे और यह सेकिंड भी हम रेड से ही बनेंगे और यह फंदा जो हम इसकीन कलर से है इसको हम ग्रे कलर से बनेंगे और यह दो फंदे हम एक फंदा हम इसकीन से और एक हम ग्रे से बनेंगे देखिए एक फंदा जो है यह ब्लू से इसको हम रेड से बनेंगे यह देखिए एक फंदा हमने रेड से बना जो फंदा ब्लू है इसको हम ग्रे से बनेंगे फिर हम ग्लू से बनेंगे यह देखिए यहां तक हमें ग्लू कलर से ही बनना है इसको हम ग्रे से बनेंगे और यह जो ग्रे है इसको हम वाइट से बनेंगे और यहां तक यह जो ग्रे है यहां तक हमें पूरा वाइट बनना है यह देखिए यह ग्रे फंदा है इसको हम ग्रे से बनेंगे और बाकी पूरी रो अपनी रेट से बना कर कंप्लेट कर लेंगे यह देखिए फ्रेंड्स यह एटीन रो है यह देखिए फन रेब है यह फर्स्त फंदा जो ग्रे है इसको हम ग्रे से बनेंगे और यहां तक जो पूरे वाइट है इनको हम वाइट ही बुन लेंगे पूरी रहो यहां तक हमें वाइट ही बुननी है यह देखे फ्रेंट्स यह वाइट फंदे हमने बुन लिए यह फंदा जो ग्रे है इसको हम वाइट बुनेंगे और जी ब्लू है फेस्ट फंदा इसको हम ग्रे से बुनेंगे चार फंदे हम ब्लू से बुनेंगे चार फंदे हो गए पाच फंदे हम ब्लू इधर छोड़ेंगे एक ग्रे बनाएंगे वो और चार और बीच के देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ फंदे जो हैं इनको हम ग्रे कलर से बनाएंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ ये देखे चार फंदे ग्लू से एक दो तीन चार एक फंदा जो ग्लू है इसको हम ग्रे से बनाएंगे और बाकी सारे फंदे हम रेट से बनाएंगे कि तीन फंदे रेट से होगे एक फंदा जो इसकिन है इसकिन कलर से इसको हम ग्रे कलर से बनाएंगे देखे आठ फंदे हमने ग्रे कलर से बनाएंगे क्षार चार फंदे ब्लू से एक ग्रे से तीन हमने रेड से ये बेच वाला एक ग्रे से बाकी तीन हमने रेड से बनाएं और इस तरीके से हमारी पूरी रों कम्प्लीट हो गई यह देखे फ्रेंड्स अब हम नाइंटीन रों बनाएंगे यहां तक यह ग्रेफ अंदा है इस तक हम इसे रेड़ बुनेंगे देखें ग्रेफ अंदे को हमने रेड़ बुन लिया पुझे ब्लू है इसको हम ग्रेव बुनेंगे यह देखें और दो फंदे हम ग्लू से बुनेंगे एक दो फंदे एक फंदा हम ग्रेव से बुनेंगे और जो आठ फंदे हमने ग्रेव से बनाए थे इनको हम इसकिन कलर से बनाएंगे आठ फंदे बनाएंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, औरी आठ एक फंदा ग्रे से बनाएंगे दो फंदे बलू से बनाएंगे फिर एक फंदा हम ग्रे से बनाएंगे देखे फ्रेंज, यह हमने 19 रो बना ली है अब हम 20 रो शुरू करेंगे इसके लिए हम यह ग्रे है, इसको हम ग्रे ही बनाएंगे और यहां तक इसको देखे दो फंदे छोड़ लेंगे, यहां तक इसको हम वायट मुन कर और फिर मिलते हैं, देखे यह देखे, यह 20 रो है बैक साइड अब हम यहां पर आ गए यह जो लास्ट वाला वाइट फंदा है इसको हम ग्रे बनाएंगे जो सेकेंड फंदा ग्रे है, इसको भी हम ग्रे ही बनाएंगे दो फंदे तीन फंदे हम जो ब्लू कलर से है, दो तो इसको भी हम स्किन से मुनेंगे और एक यह ग्रे, यह तीन फंदे हो गए को हमने स्किन से मुन लिया देखे, यह जो ग्रे फंदा है, इसे हम इसकीन कलर से बनाएंगे, दो फंदे और बनाएंगे और यहाँ पर दो फंदे हम ग्रे कलर से मनाएंगे इक तो यह ग्रे है इसको और इकी रैड को इस देखे, और बाकी पूरी रो हम रैड से कम्प्लीट करेंगे इस तरीके से हमारी बीश्वी सलाई पूरी हो गई देखे, यह 20 रो है अब हम 21 रो सुरू करेंगे यह देखे, अब हम 21 रो पूनेंगे यह लास्ट वाला रैड फंदा है इसको हम ग्रे कलर से बनाएंगे और दो ग्रे कलर से बने हैं जो इनको हम इसकी कलर से बनाएंगे इसकी कलर से बनाएंगे थो फंदे इसी कलर से बनाएंगे जब आए और एक फंद इसे बनाएंगे और एक हम यहाँ पर ग्रे से बनाएंगे थेखिए पूरी रोह हम यहां तक वाइट से बनाएंगे और यह लास्ट वाला फंद रे से बनाएंगे और रोंग साइड में भी हम यह ग्रेय से बनाएंगे और फिर यहां तक हम बना लेंगे